Hello guys, welcome back to our channel. My name is Mukesh Kumar. तो गाइस वीडियो आज की हमारी इग्नू यूनिवर्सिटी के ऊपर रहने वाली है। देखिए गाइस, इस वीडियो में हम बात करेंगे आप लोगों का 7 जनवरी 2024 को एग्जाम कंडक्ट करवाया गया था by the department of IGNOU. अब देखिए गाइस, इस वीडियो में हम बात करेंगे कि बीएड के बारे में, पीएचडी के बारे में। बहुत सारे स्टूडेंट तो ये बोल रहे हैं कि सर पीएचडी और बीएससी की नर्सिंग के बारे में कोई भी यूट्यूब के माध्यम से हमें कोई अपडेट ही नहीं कर रहा है। तो इस वीडियो में आप लोगों को पीएचडी और बीएससी और बीएड आल्सो इसमें इंक्लूड रहेगी आपकी इन्फॉर्मेशन। और यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं 100 मतलब कि एक्सपेक्टेड कट ऑफ 2024 की भी बता दूंगा। अब सबसे बड़ा क्वेश्चन तो आप लोगों का यही था कि सर हमारा रिजल्ट के बारे में बता दो कि हमारा रिजल्ट कब तक आएगा, हमें कोई सूचित नहीं कर रहा है कि हमारा रिजल्ट कब तक आएगा। तो गाइस देखिए, इस वीडियो में आप लोगों को पूरा का पूरा डेटा शेयर हो जाएगा। जो कैंडिडेट हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं ना गाइस यार, प्लीज लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर देना, क्योंकि इससे रिलेटेड हमारे चैनल पर वीडियो आती रहती है। आप लोग अगर पुराने हो तो आप लोगों ने देखी होगी 120 से प्लस गाइस हमारी वीडियो बन चुकी है इग्नू से रिलेटेड। और इग्नू में भी गाइस बीएड से संबंधित है, पूरी की पूरी वीडियो हमारी बीएड से संबंधित है, क्योंकि हम 4 साल से एनालिसिस कर रहे हैं डेटा, कब आपके फॉर्म आते हैं, कब इसकी आंसर की आती है, कब इसका रिजल्ट होता है, कब इसका फर्स्ट मेरिट मतलब कि जारी किया जाता है डिपार्टमेंट की तरफ से। तो बहुत सारी इन्फॉर्मेशन है गाइस, अगर वीडियो देखोगे तभी समझ में आएगी, अगर आप स्किप कर करके देखते हो तो गाइस आप लोगों को वीडियो बिल्कुल समझ में नहीं आएगी, ठीक है। तो गाइस आप स्किप मत करना, पूरी वीडियो वॉच करना, आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहने वाली है। देखिए अगर मैं पीएचडी की बात करूँ ना गाइस, तो यहाँ पर देखिए पीएचडी के आप लोगों के एग्जाम पिछली बार जब हुए थे ना, तो अब मैं बता देता हूँ आप लोगों के जब एप्लीकेशन फॉर्म आए थे वो दिसंबर के मंथ में आए थे, ठीक है। दिसंबर के मंथ में इसके फॉर्म रिलीज किए गए थे। तो यहाँ पर देख सकते हैं 2022 की, अब 22 का डेटा है तो 23 में होगा, 23 का है तो 24 में होता है डेटा, आप लोगों को पता होना चाहिए, ठीक है। 8 मई को आप लोगों का एग्जाम कंडक्ट करवाया गया था। कब करवाया गया था? 8 मई 2022 को, ठीक है, 8 मई 2022 को। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पर एग्जाम कंडक्ट 8 मई को करवाया गया था। Then आप लोगों का रिजल्ट देखिए कब तक जारी कर दिया था। नीचे जैसे ही मैं नीचे स्क्रॉल करूंगा तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, ये वाली डेट आप लोग यहाँ पर साफ-साफ देखना कि आप लोगों का रिजल्ट जारी होने के बाद अब यहाँ पर 2022 का result national testing agency are declare has declare the result of IGNOU PhD entrance test exam, मतलब कि आप लोगों का मतलब कि रिजल्ट सेकेंड जून को 2022 को कर दिया था। तो गाइस यहाँ पर आप डेटा देख सकते हैं, ये डेट बिल्कुल ऑथेंटिक है क्योंकि गूगल से निकाली गई है, ठीक है। अगर मैं बात करूं, बहुत सारे स्टूडेंट अपने क्वेश्चन भी पूछ रहे थे गाइस, आप लोगों को इस वीडियो में मैं आप लोगों के क्वेश्चन भी बताऊंगा। Then अगर आप हमारे कमेंट में, अ, कमेंट करते हो, आपको कोई भी संबंधित डाउट है तो प्लीज़ अपना पूछ लेना, क्योंकि मैं आप लोगों की कमेंट सबसे पहले बता देता हूँ गाइस, ठीक है। अगर मैं इस वीडियो में बात करूं तो आपको एक्सपेक्टेड कट ऑफ बीएड के बारे में बता दूंगा, पीएचडी के बारे में थोड़ा सा डेटा शेयर कर दूंगा, बीएससी के बारे में बता दूंगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए पहले कमेंट, आप ज़्यादा कमेंट नहीं है, थोड़ी सी कमेंट है गाइस, आप लोगों को थोड़ा देखना पड़ेगा।
यहाँ पर कार्तिक चंद्रा है, बहरा है, तो इन्होंने क्वेश्चन भुवनेश्वर से पूछा कि एससी की कितनी जाएगी। मैंने इनसे कहा था अगर आप एससी से बिलोंग कर रहे हो ना तो 60 प्लस लेके आना, ठीक है, मतलब कि इकसठ बासठ आप लोगों के बन रहे हैं ना एससी कैटेगरी से, तो अपना डेटा बिल्कुल सिक्योर रखना है। अगर एससी एससी मतलब कि एसटी कैटेगरी से बन रहे हो तो गाइस अपना 60 रखना। यहाँ पर एसटी गाइस यहाँ पर एससी सर्टिफिकेट मतलब कि एससी के बारे में कहा रखा था तो 65 लेके चलना है, ठीक है गाइस। एस, एसटी की 60 लेके चल सकते हो, ये डेटा आप लोग देख लेना, ठीक है। मैंने पिछले वीडियो में बताया। यहाँ पर देखिए एक और कमेंट है एंगुल आरसी उड़ीसा की 64 एसटी कैटेगरी। मैंने इनसे कह दिया था कि मैम आपका हो जाएगा, डोंट वरी, 64 पे आप लोगों की कट ऑफ रुकेगी, ठीक है। तो दूसरी भी कमेंट यही लास्ट है गाइस, इसके बारे में डेटा थोड़ा सा बताऊंगा, पीएचडी के बारे में, बीएससी के बारे में। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि इस कैंडिडेट ने हमसे क्वेश्चन पूछा था कि राजपूत गर्ल ने कि सर हमारी पीएचडी का कोई रिलेटेड इन्फॉर्मेशन दीजिए। गाइस आप लोगों को बता दूं तो पूरे यूट्यूब पे कोई भी पीएचडी, बीएससी, बीएड के बारे में तो बिल्कुल ना के बराबर है, बहुत कम दे रहे हैं इन्फॉर्मेशन, ठीक है। पीएचडी और बीएससी के बारे में तो बिल्कुल दे ही नहीं रहे हैं। तो गाइस आप लोगों को मैं बता देता हूँ, आप लोगों के लिए ये वीडियो आप लोग पूरी वॉच करोगे तो गाइस आप लोगों को समझ में आएगा। गाइस यहाँ पर देखिए ये आ, मतलब कि आप भी एक प्यारी सी कमेंट कर देना ताकि मैं पिन कर सकूं, आप लोगों को मतलब कि बता सकूं। तो गाइस देखिए अब मैं इसका डेटा थोड़ा शेयर कर देता हूं। देखिए गाइस अगर मैं पीएचडी की बात करूं तो यहाँ पर आप लोग यूआरएल देख सकते हैं, ये जैसे लिंक दे रहे हैं, मैं इसमें सबका मतलब कि डेटा बता दूंगा बीएड और बीएससी का भी। तो यहाँ पर जैसे ही पीएचडी पे क्लिक करूंगा तो आप लोग यहाँ पर रिजल्ट देख सकते हैं। और ये रिजल्ट में गाइस आप लोगों का सबसे थोड़ा सा ध्यान देना है, यहाँ पर थोड़ी बारीकी वाली चीज़ है, नहीं तो आप ये देख नहीं पाओगे। आप लोगों ने पीएचडी का एग्जाम दे दिया है, ठीक है गाइस, थोड़ी इंस्ट्रक्शन है। आप लोग अगर कैटेगरी वाइज बिलोंग करते हो ना गाइस, तो आप लोगों के यहाँ पर 45% का आपको क्राइटेरिया बता रखा था एससी और एसटी ओबीसी कैटेगरी का। अगर आप जनरल हो तो 50%। देन यहाँ पर अगर सेकंड की बात करें, आप लोगों का जो एग्जाम हुआ है ना वो 70% वेटेज पे हुआ है, ठीक है। अगर आप सिलेक्ट भी हो जाते हो तो गाइस आप लोगों का एग्जाम मतलब कि इंटरव्यू वाइवा एक होगा, उसमें आप लोगों को 30% वेटेज रहेगी, आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। The entrance test shall carry the weightage of 70% and the 30% weightage shall be given to the मतलब कि इंटरव्यू। अब इंटरव्यू में 30% की रहने वाली है, तो आप लोग यहाँ पर देख लेना। और यहाँ पर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट यही रहेगा। और रिजल्ट के बारे में बताऊंगा इस देखिए रिजल्ट आप लोगों का बहुत जल्दी डिपार्टमेंट जारी करेगा, क्योंकि ज़्यादा आप ज़्यादा समय नहीं है। मैंने आप लोगों को अभी थोड़ी देर में बता देता हूँ, थोड़ी बीएड के बारे में और बीएससी के बारे में बता देता हूँ। देखिए जैसे मैं पीछे करूँगा यहाँ पर, तो यहाँ पर देखिए इसके यूआरएल मतलब वापिस आ जाएगा हमारा। और यहाँ पर जैसे ही हम इस वाले लिंक, दूसरे वाले लिंक पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए एक और इंस्ट्रक्शन है, यहाँ पर ये वाली वेबसाइट नहीं चल रही थी। तो गाइस देखिए यहाँ पर जैसे मैं नीचे करूंगा तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि आप लोगों का रिजल्ट और बीएससी के बारे में अपडेट क्या रहने वाली है, ठीक है। जैसे स्क्रॉल करूंगा तो यहाँ पर अगर बीएससी के बारे में बात करें, फिर इसके बाद बीएड के बारे में यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, ये बीएड के बारे में इंफॉर्मेशन दे रखी है, लेकिन बीएससी के बारे में बता देता हूँ। जैसे बीएससी पे क्लिक करोगे ना गाइस, तो बीएससी का भी आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। Bsc Nursing जनवरी में आप लोगों का एग्जाम कंडक्ट करवाया गया था, यहाँ पर देख सकते हैं ये वाला।
मतलब कि qualified candidate will be done the respective regional centre based और रीजन वाइज merit list. आप लोगों की merit list निकाली जाती है डिपार्टमेंट की तरफ से। लेकिन हाँ, जब रिजल्ट आप लोगों का डिक्लेयर किया जाएगा ना गाइस, तो उससे पहले पीएचडी का हो जाएगा। पीएचडी टॉप वन पे रहता है हमेशा, और नहीं तो आप लोगों का बीएससी का, मतलब कि फर्स्ट और सेकंड इन दोनों में ही होता है गाइस। फिर हमारा जो थर्ड पे आता है ना, बीएड का रिजल्ट आता है। आप लोगों का बी बीएससी है तो बीएससी में आप लोग देख लेना अपना ज़्यादा, मतलब कि इसके नंबर नहीं जाते हैं, मैंने पिछली बार देखा था। और अगर मैं बीएड की बात करूं, देखिए सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट है बीएड के बारे में। आप, आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं क्या क्या कंडीशन रहने वाली है। एक तो आप लोग गाइस यहाँ पर आप लोग रिजल्ट जैसे डिक्लेयर होगा ना तो इस पर थोड़ा एरर आएगा क्योंकि ट्रैफिक पड़ता है साइड पे। आप लोग यहाँ पर फी स्ट्रक्चर के बारे में पूछ रहे थे तो 55,000 आप लोगों की फ़ी रहने वाली है 2024 में, ठीक है। कैसे सबमिट होगी ये भी बहुत सारे स्टूडेंट पूछ रहे थे, और क्या क्या लगेगा क्या क्या नहीं लगेगा। देखिए गाइस इसमें आप लोगों की 55,000 फी सबमिट हो जाएगी एक बार में, ठीक है। अब ये टुकड़ों में कर सकते हो क्योंकि सत्ताईस पाँच सौ आप submit first session first year जो आप लोगों का होता है उसमें सबमिट हो जाएगी। भाई आप लोगों ने जो रजिस्टर मेल आईडी दे रखा है ना गाइस, उस पर आप लोगों का सबमिट होगा। और जैसे ही आप रजिस्टर्ड मेल आईडी पे सबमिट करोगे तो आप लोगों के प्रोग्राम आपकी डिटेल शो हो जाएगी और आप वहां पर इनरोल हो जाओगे। आपको कॉलेज कौन सी अलॉट हुई है उसके बारे में आप लोगों को पता चल जाएगा, ठीक है। तो गाइस ये अब मैं कट ऑफ के बारे में बता देता हूँ। बहुत सारे स्टूडेंट ये पूछ रहे हैं कि सर इसका रिजल्ट और कट ऑफ। देखिए गाइस रिजल्ट के बारे में बता देता हूँ। देखिए ये आप जो आप लोगों का जो रिजल्ट है ना गाइस, मैं डेटा क्लियर कर देता हूँ। आप लोगों का रिजल्ट फैब के एंड में आने की पूरी की पूरी संभावना है, ठीक है। In my experience four year, four साल मतलब चार साल का एक्सपीरियंस के तौर पे आप लोगों का डेटा बता रहा हूँ कि आप लोगों का फैब के मंथ में आप लोगों का रिजल्ट आने की संभावना है। देखिए आप लोगों की सीट अलॉट बहुत मुश्किल से होती है, बहुत सारे स्टूडेंट होते हैं कि सीट अलॉट नहीं जानते। और इस बार सबसे बड़ी अपडेट तो ये है गाइस, बीएससी और पीएचडी में भी वेटिंग लिस्ट का के, मतलब कि कंडीशन रखी गई है, वेटिंग लिस्ट भी आप लोगों के लिए निकाली जाएगी। तो फैब के मंथ में आप लोगों की इतनी आ जाएगी। अगर आप किसी भी जोन से बिलोंग कर रहे हो ना गाइस, तो मुझे कमेंट बॉक्स के माध्यम से अपने नंबर बता देना कि सर हम इस वाले जोन से बिलोंग कर रहे हैं, हमारे इतने नंबर बन रहे हैं, क्या हमारे मतलब कि हो सकता है या नहीं हो सकता है, तो आप लोगों को मैं बता दूंगा। और नेक्स्ट इसके बीएड के फॉर्म कब आएंगे, किस यूनिवर्सिटी से आएंगे, तो किस से कर सकते हो, आप लोगों का बेनिफिशियल रहेगा, तो उसका भी डेटा आप लोगों को बता दूंगा। गाइस अगर आप यूआर कैटेगरी से बिलोंग कर रहे हो और आपके 80 नंबर बन रहे हैं मतलब कि इसमें, तो आप अपना डेटा बिल्कुल शेयर मानना, क्योंकि ऑफलाइन एग्जाम होता है। अगर आप ओबीसी से बिलोंग कर रहे हो गाइस, ओबीसी से अगर 75 भी आ रहे हैं, किसी भी जोन से बिलोंग कर रहे हो गाइस, अगर एक बार मुझे कमेंट बॉक्स के माध्यम से बता देना कि सर हम इस वाले जोन से बिलोंग कर रहे हैं कि हमारा हो सकता है या नहीं हो सकता, तो आप लोगों को मैं बता दूंगा। अगर यहाँ पर एससी कैटेगरी से बिलोंग कर रहे हैं तो गाइस यहाँ पर अगर 70 भी बन रहे हैं ना आप लोगों के, तो एसटी एससी से बन जाओगे। और यहाँ पर एसटी कैटेगरी का अगर बात करें तो यहाँ पर आप लोगों की पैंसठ और साठ के बीच में रहने की संभावना रहेगी एसटी कैटेगरी की।
ठीक है गाइस, तो ये कट ऑफ आप लोगों को 2024 में देखने को मिल सकती है। और रिजल्ट के बारे में आप लोगों को बता दिया। जो कैंडिडेट हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं गाइस, प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर देना, क्योंकि इससे रिलेटेड हमारे चैनल पर वीडियो आती रहते हैं। गाइस फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू अपडेट के साथ। जब तक के लिए thank for watching.